ओ हेलो आ गया दोस्तों CSC का PMG दिशा सर्विस में एक स्टिडेन को पांच ट्रांजेक्शन देना पड़ता है एक एक रूप्या फाइब टाइम्स इसके हिसाब से 20 ट्रांजेक्शन में स्रिप और स्रिप चार्ज ट्रांजेक्शन की आउटकम कंप्लेट कर सकते हैं उससे ज ज्यादा नहीं कर सकते 20 ट्रांजेक्शन का मतलब है आप 4 स्ट्टुडेंट का आउटकम कर सकते हैं उससे ज्यादा आप नहीं कर सकते हैं तो आज की वीड़ियो में हम सिखेंगे कि अगर आप चाहते हैं कि 20 से जादा UNLIMITED ट्रांजेक्शन करें और आप ना कि सिर्फ चा सार आठ दस पंद्रह बीस पज़ाज जिसना भी स्टुडेंट हो का एक साथ में अगर आप आउटकॉम कंपलेट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे आई ये इसके बारे में बात करते हैं तो नमस्कार दोस्तों मेरा जुताती आपको फिर से एक बार स्वागत करता हूं मेरा य लेट कलर की बटन दिख रहा है सस्क्राइब का आपको उसके उपर क्लिक कर देना है क्लिक करते ही आपके सामने आएंगे कुछ इस टाइप का एक छोटे सा बेल आइकन आपको उसे भी क्लिक करके उसे ओन कर देना है इससे यह होगा कि जब भी मैं यूटूब में लेटेस् चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं कि आप जो है PMG दिशा की सर्विस में आप unlimited transaction करके आप जो है student का outcome फिल कीसे करें चलिए शुरू करते हैं तो आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है आप यहाँ पर देख सकते हैं SBI Anywhere Personal करके एक F दिख रहा मेरे मुबाइल इसे आपको download कर लेना है ठीक है इसका link मैंने description में already देके रखा है या फिर आप play store से भी download कर सकते हैं अब जहां मर जी वहाँ से जा करके आप download कर लीजिएगा download करने के बाद आप इसे open करेंगे चले मैं open करके देख लेता हूँ पहले इसका interface कुछ each type के आएंगे ठीक है तो आप देखेंगे कुछ each type के आपके interface आएंगे उनका तो आप यहाँ पर देख सकते है login और यहाँ पर register तो मैं आपको यहाँ पर एक बात की जानकारी देता अगर आपके net banking register नहीं है तो आप यहाँ से काम नहीं कर सकते हैं मतलब आपका net banking registration होना बहुत ही ज़रूरी है अगर आप net banking registration नहीं किया है अभी तक तो आप यहाँ से जाकर के registration पे click करके आप new user पे जाके अपना registration यहाँ से भी कर सकते हैं और अगर आपको problem हो रहा है तो मे मेरा एक वीडियो है मैं उसका लिंक पर देखे राखा हूं आप उसे देख करके भी आप नेट बेंगिंग रेजिट्रेशन कर सकते हैं ठीक है रेजिट्रेशन करने के बाद आपको करना क्या होता है आपका इंटरफिस कुछ इस्टाइब के आएंगे आप यहां से इजी पी और तो ही मेरा मैं पीन भी लागा चुका हूं ठीक है तो मैं अपना पीन और योजारने पासवोड आपको नहीं दिखाने वाला हूं मैं डाइरेक्ली इस पे लॉग हो करके ही आपको दिखाऊंगा तो आप देख सकते हैं कि मैं लॉग दिन हो चुका हूं एज विया अब आप देख सकते हैं फान्ट ट्रांसफर या फिर आप नीचे देख सकते हैं क्विक ट्रांसफर एन डौनेस तो आपको यहां पर किलिक कर देना लेकिन ध्यान रखें आप UPI में किलिक मत किजिए क्योंकि इसमें लिमिटेट होता है ठीक है अनलिमिटेट नहीं होता तो तो आपको quick transfer पर click कर देना है, तो आप यहाँ पर देख सकते है, send money, आपको उसके उपर click कर देना है, उसके बाद आप अपना account को यहाँ से select कर लीजिए, ठीक है, already यहाँ पर मिल जाएंगे आपको, और यहाँ से आप scan भी कर सकते हैं, ठीक है, scan now पर, या फिर pick from gallery से भी आप उसे ले सकते हैं, या फिर आप pay using account details पर click करके भी कर सकते हैं, तो मैं चलिए आपको दिखा देता हूँ, pay using account details, तो यहाँ पर मैंने click किया, तो चलिए मैं फटापट से यह सब fill कर देता हूँ, तो आप यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ से आप जो है अपने account को select कर लीजिएगा, उसके बाद आपको beneficiary name पे ccspv bank आपको type कर देना है, beneficiary account number पे आपको account number भर देना है, और फिर उसके बाद आपको confirm account number पे confirm कर देना, मतलब दुबारा से यह account number भर देना है, ठीक है, उस उसके बाद beneficiary IFC code जैसे कि आप सुभी को पता ही, UTIB 000049 उसके बाद amount पे आपको one type कर देना है, फिर रिमार्क्स में transfer type कर देना है, और submit पे click करने के बाद आप यहाँ पे देख सेकते commission amount include taxes 000, मतलब यहाँ पे आपको एक page आपको जो है, यहाँ पे text भरना नहीं पड़ेग लेकिन अगर आप यह काम अगर आप computer से करते हैं, तो आपको वहाँ पे charges लएगा, यहाँ से charges नहीं लाएगा, इतना clear है, ठीक है, उसके बाद आपको confirm पे click कर देना है, उसके बाद आप यहाँ पे OTP को आपको collect करना है, अगर आपकी इसी mobile phone में वो mobile number registration, mobile number अगर लगाय पे submit कर देता हूं, और आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो इसी तरह से आप जो है, SBI Anywhere Personal Mobile Application के द्वारा unlimited transaction कर सकते हैं, दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है, तो प्लीज लाइक कीजिए और अपने दोस्तों से share कीजिए, और मेरे नए महमानों से गुजारी से हो सेके तो म जरूर कर लिजिएगा, Thank you for watching, आपका दिन सुबरे